नमस्कार दोस्तों, मैं Ankur Upadhyay स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। इस वीडियो में आप सभी के साथ बहुत कुछ है शेयर करने के लिए। कुछ शॉर्ट में बताऊं तो सबसे पहले तो अमेरिका का मार्केट डिस्कस करेंगे, जहां पे आज जॉब्स डेटा आपके लिए आता हुआ दिखा है। सेकेंडली, बहुत कुछ हो रहा है म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री में और बहुत कुछ हो रहा है आपके लिए स्टॉक स्पेसिफिक, जहां पे SBI को पिक किया जा रहा है तो जी एंटरटेनमेंट को सेल किया जा रहा है। Paytm जिसको लेकर इस समय सब कंफ्यूज हैं, ऐसे में मॉर्गन स्टेनली ने आज ओपन मार्केट में लोअर सर्किट पे बड़ी खरीदारी करी है। एक एक करके सारा डेटा पॉइंट आप सभी के साथ डिस्कस करूंगा। साथ ही साथ FII DII cash market में आज फिर से एक बार बाइंग करते हुए दिखे हैं, उनका भी डेटा आपके साथ शेयर करूंगा। और stock specific result specific action आपके लिए चल ही रहा है, जहां पे बहुत सारी कंपनीज के क्वार्टरली अर्निंग्स भी आते हुए दिखी हैं, जो ऑलरेडी मैं आप सभी के साथ कुछ कंपनियों को तो डिस्कस कर चुका हूं और जो नहीं कर पाए हैं वो कल के ट्रेडिंग सेशन में डिस्कस करेंगे। शुरू करते हैं एक एक करके सारी चीजों को कवर करना। सबसे पहले आपको बताना चाहूंगा, आज बाजार ने आपको लाइफ हाई दिखाया और उसके बाद 22,000 के नीचे आकर भी क्लोजिंग दे दी है। इस बीच में अभी भी अगर मैं गिफ्ट निफ्टी देखूं तो 21,860 पे ट्रेड कर रहा है, लगभग 100 पॉइंट नीचे। वहीं अगर ग्लोबल मार्केट्स में देखूं मैं, अगर अमेरिका की बात करूं सबसे पहले तो डाउ जोन्स आपके लिए अगर लाल निशान में है तो नैस्डैक इंडेक्स में बड़ी तेजी आ रही है। डाउ जोन्स केवल 90 पॉइंट नीचे है, लेकिन उसके सामने नैस्डैक इंडेक्स ऑलमोस्ट एक परसेंट की तेजी में है और डाउ जोन्स एक चौथाई परसेंट डाउन है। तो परसेंटेज टर्म्स में देखा जाए तो अमेरिका का मार्केट अच्छा कर रहा है। वहीं अगर रसल 2000 की बात करूं तो डेढ़ परसेंट की गिरावट है, एस एन पी 500 में एक तिहाई परसेंट की तेजी देखने को मिल रही है। विक्स बिल्कुल फ्लैट है तो कोई संकेत नहीं आ रहे हैं वहां से। यूरोपियन मार्केट्स की बात की जाए तो फिटसी बिल्कुल फ्लैट है, डैक्स में एक तिहाई परसेंट की तेजी है और कैक में भी बिल्कुल फ्लैटिशनेस है, कोई कामकाज नहीं हो रहा है एक तरीके से। एशिया पैसिफिक निकई आधे परसेंट ऊपर है तो शंघाई में लगभग डेढ़ परसेंट की गिरावट है और Hang Seng flat to negative है। ये हो गया आपके लिए अपडेट। अब आ जाते हैं थोड़ा म्यूचुअल फंड में एक्शन बड़ा चल रहा है, जहां पे जी एंटरटेनमेंट के शेयर में आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल म्यूचुअल फंड ने 2.15% स्टेक बेच दिया है। जैसे ही सोनी और जी का मर्जर कैंसिल हुआ है तो उसके बाद इन्होंने रियलाइज करा कि इस कंपनी में तो नहीं रुकना चाहिए, तो इन्होंने सेलिंग कर दी है। अब ऑब्वियस सी बात है, जब इन्होंने बेचा है तो किसी ना किसी ने तो लिया होगा। डेटा जब आएगा तो वो मैं आपके साथ कल शेयर कर दूंगा। लेकिन आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल म्यूचुअल फंड ने जी के शेयर में भारी बिकवाली करी है। देखिए, जिसने डायरेक्ट जी का शेयर खरीदा था ना, वो बड़े नुकसान में आ गया है, क्योंकि ये स्टॉक भी एक ही दिन में 30-35% क्रैश हुआ, फिर नेक्स्ट डे क्रैश हो गया, 300 वाला आपके लिए 170 तक आया। लेकिन म्यूचुअल फंड में अगर आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल ने बेचा है ना, लॉस में भी बेचा हो बेशक, कोई फर्क नहीं पड़ा होगा इनके यूनिट होल्डर्स को, इनके एनएवी होल्डर्स को। यही एक बेनिफिट होता है म्यूचुअल फंड में, जहां पे ये डाइवर्सिफिकेशन आपके लिए बहुत रखते हैं। आप देखिए म्यूचुअल फंड में बहुत सारे फंड्स होते हैं, आप किसी भी फंड को उठा के देख लो, वहां पे आपको डाइवर्सिफिकेशन बहुत मिलती है। और ये जो साल है ना, यहाँ पे बजट को भी अगर आप देखोगे ना, कल जो बजट आया, मैक्सिमम रिपोर्ट्स जो कह रही हैं इस बजट के बाद, वो कह रही हैं कि ये बजट डेट मार्केट के लिए था। ऐसे में डेट को लेकर अगर आप मेरे से फंड पूछोगे तो आईसीआईसीआई का इक्विटी एंड डेट फंड मुझे काफी पसंद है, या फिर आप डीएसपी का इक्विटी एंड बॉन्ड फंड भी देख सकते हैं। तो अगर आप एसआईपी करते हैं, निवेश करते हैं और मार्केट की गिरावट में लमसम लगाते हैं, जो आपके लिए लॉन्ग टर्म में वेल्थ क्रिएट करने का काम करता है, तो आप आईसीआईसीआई के इक्विटी एंड डेट में पैसा लगा सकते हैं। अभी तक आपने एसआईपी स्टार्ट ही नहीं करी है तो कर दीजिए। डेली की हंड्रेड रुपीज से आप अपनी सिप लगा सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में जेड फंड का लिंक दिया हुआ है। जब आप ऐप डाउनलोड करेंगे तो आपको माई ऐप पे हमारी टीम का डायरेक्ट नंबर भी मिलेगा, जिस पे आप कांटेक्ट करके सारी क्वेरीज पूछ सकते हैं अगर कोई क्वेरी है तो, या फिर आप डायरेक्टली खुद भी लगा सकते हैं। काफी लोगों के लिए जेड फंड नया नाम होता है तो ट्रस्ट इश्यूज होते हैं, तो जब आप ऐप डाउनलोड करेंगे तो आप देख सकते हैं रिव्यू सेक्शन में सेबी रजिस्टर कोड मिल जाएगा, बीएसई रजिस्टर कोड मिल जाएगा और एआरएन नंबर भी उनका मिल जाएगा। तो आप ट्रस्ट के लिए भी टेंशन फ्री रहें। म्यूचुअल फंड में केवल इतना ही एक्शन नहीं हुआ है, एक्शन और भी हुआ है। अब मैं आपके साथ एक इंटरेस्टिंग फैक्ट शेयर करता हूं, जहां पे आपके लिए आज SBI में 50 करोड़ का डायरेक्ट माल खरीद लिया गया है एक कंपनी के द्वारा। वो मैं आपके साथ अपडेट शेयर करता हूं। मैथन अलॉयज, मैथन अलॉय ने आज अपडेट दी है, company acquired shares in State Bank of India worth forty nine point one, four ninety eight million rupees. Four ninety eight million almost 50 crore हो जाते हैं आपका। 50 करोड़ रुपए के शेयर्स SBI में खरीदे हैं। और इंटरेस्टिंग है कि SBI के वीकेंड के दौरान नंबर्स आने वाले हैं, तो नंबर्स से पहले ये बाइंग अपने आप में कुछ कह रही है। और पीएसयू स्टॉक्स की तेजी तो आपको क्लियरली देखने को मिली रही है। तो ये एक अपडेट थी जो बड़ी अपडेट थी मेरे हिसाब से। और भी बहुत कुछ हो रहा है आपके लिए स्टॉक स्पेसिफिक, उस पर भी आऊंगा, लेकिन पहले मैं आ जाता हूं डायरेक्टली अमेरिका का जो आज जॉब्स डेटा है उस पर। तो अनएम्प्लॉयमेंट रेट की बात की जाए तो अभी 3.7% पे आया है वर्सेस 3.7% के सामने तीन सेम ही रहा है एग्जैक्टली। अनुमान था कि ये थोड़ा बढ़कर आएगा अनएम्प्लॉयमेंट, बेरोजगारी दर बढ़ेगी, लेकिन उसके सामने बढ़ी नहीं है। तो अगर आप ग्रोथ प्रोस्पेक्टस से देखें तो अच्छा है, लेकिन अमेरिका चाहता है कि मतलब थोड़ा बढ़ घटे तो ज्यादा अच्छा रहेगा। तो 3.8% का अनुमान था, उसके सामने 3.7% पे आया, ये आपके लिए अपडेट हो गया। अब आ जाता हूं मैं FII Dii के डेटा के ऊपर। तो FII Dii की बात की जाए तो FII आज लगभग आप सॉरी DII आपके लिए लगभग 2463 करोड़ की नेट बाइंग करके गए हैं। और वहीं DIIs को देख, सॉरी FIIs को देखा जाए तो 70 करोड़ की बाइंग करके गए हैं। अगर डिटेल दिखाऊं मैं आपको तो DIIs ने आज टोटल लगभग चौदह हजार सत्तानवा, चौदह हजार सत्तानवे करोड़ की बाइंग करी, जिसके सामने ग्यारह हजार छह सौ चौंतीस करोड़ के शेयर्स बेचे हैं। नेट वैल्यू निकलती है चौबीस सौ तिरसठ करोड़ की पॉजिटिव, तो इनकी इतनी बाइंग आ गई है। वहीं FIIs का देखें तो पंद्रह हजार चार सौ छिहत्तर करोड़ की इन्होंने बाइंग करी है, जिसके सामने पंद्रह हजार चार सौ पांच करोड़ की सेलिंग करी है।
तो नेट वैल्यू जो निकल के आई है वो 70 करोड़ की बाइंग का फिगर ही निकल के आया है। तो दोनों लेकर गए हैं, अच्छी बात है। अब कौन से शेयर्स में बिकवाली करिए, कौन से में खरीदारी करिए, ये तो हम सबको नहीं पता चल रहा है। एक और इंपॉर्टेंट फैक्टर बताता हूं Paytm को लेकर। Paytm के स्टॉक को लेकर यहां पे हर एक व्यक्ति इस समय डरा हुआ है, लेकिन Paytm के शेयर में इस गिरावट में अपॉर्चुनिटी समझी है मॉर्गन स्टेनली ने, जहां पे उन्होंने 0.8% की बाइंग करी है, जो कि वर्थ करती है 244 करोड़ की। तो क्या ये ठीक डिसीजन है क्या नहीं है वो तो बाद में ही पता चलेगा, बट इतना जरूर है कि मॉर्गन स्टैनली ने भरोसा जताया है Paytm के स्टॉक पर। तो ये मेरी तरफ से आपके लिए सारी की सारी अपडेट्स थी जो भी थी मार्केट से रिलेटेड, और स्टॉक स्पेसिफिक, रिजल्ट स्पेसिफिक मैं आप सभी के साथ कंटिन्यू डिस्कशन कर ही रहा हूं। बाकी की डिटेल कल के दिन शेयर करूंगा आप सभी के साथ, तो बने रहिएगा चैनल के साथ। Thank you so much for watching this video. Have a great day guys.